वीर्स जो है इसकी लोवर वीर्स की वैलू कितनी है अपर वीर्स की वैलू कितनी है ओके एक बार मैं समझा देता हूं कि यह इसको लोवर वीर्स बोलते हैं इसको अपर वीर्स बोलते हैं Lower Weeds की value कितनी होती है? Bun होती है. Upper Weeds की value 5 होती है. Okay? इनको हम क्या बोलते हैं? Rots होते हैं. ये. Buns Rods, Tens Rods, Hundred, Thousand Rods. ठीक है? ये क्या होता है? Center Point होता है हमारे. ये. Center Point और ये Middle War और ये Answer War भी बोलते हैं. इसको Center Point बोलते हैं. ठीक है? Middle War और Answer War भी बोलते हैं इसको हम. ठीक है? हमेज़ा हमारी Calculation Center Point से Start होती है. कहां से होती है? Center Point से. Okay? जब हम Calculation नहां से Start करते हैं. ठीक है? Right to Left की तरफ स्टार्ट करते हैं. Right to Left की तरफ स्टार्ट करेंगे. यहीं से करते हैं. Okay? जब इसमें करेंगे, आगे Decide करेंगे. Okay? तो, First of all, क्या है कि हम Addison की बात कर रहें? जैसे, अब क्या है? इसको हम Down करेंगे. अब यह क्या हो गया? Upper Wears है या Lower Wears है? Upper Wears. Upper Wears की बेलू कितनी होती है? 5 होती. अब इससे हमारा जो Touch होता है, तो कितना होता है? 5 होता है. अब यह कितना होगा? 1 है, तो यह 5 है. तो कितना होगा? 6. 7, 8, 9. जिससे Touch हो गया, हमारी Value कितनी बनगी? 9. Okay? तो, यह कितना हो गया? 9. अब 9 से आगे, जब हम आके जाते हैं, ठीक है? जिसमें दो चीज़ें और होती हैं. कौन-कौन से? एक तो Small Friend होता है, और एक होता है Big Friend. इसमोल फ्रेंड क्या होता है, बिग फ्रेंड क्या होता है? जैसे, कोई भी चीज हम को आगे बढ़ने के लिए, जैसे, 9 से आगे कोई भी डिजिट हम एड करेंगे, तो, 10 हो जाता है, यह कितने बीड्स में है? मतलब, दो रोड्स में हा रहा है, 10, जैसे, बन और, 0, 10, अब यह दो उनको लेगा यह, ठीक है? जैसे, suppose that, कि मैं यहां कितना लिख देता हूं? यह कितना है, 1 और यह बन, कितना हुआ, 11, ओके, बन और बन कितना हुआ, 11, जैसे, 11 कैसे लिखते हैं हम? कोई रोड से है, इस पर लिख दिया हमने, अब कैसे यह बन है, और यह बन है, कितना हुआ, 11, इससे टच होगा, तो 11 हो गया, ठीक है? अब 10 लिखेंगे, तो इसको हम टाउन कर देंगे, तो यह कितना हो गया? स्मॉल फ्रेंड का यूज कहां होगा? पहले स्मॉल फ्रेंड की बात कर लेते हैं, तो जैसे, कोई भी कुश्चन है, कि 5, 2, और, माइनस 3, ठीक है? या, सिम्पल, हम कर देते हैं, यह, 4, 2, 1, इसको एड करना है, तो कैसे करोगे? जैसे, हमने 4 तो ले लिया, यहां, अब कितना प्लस करना है हमको? यह प्लस नहीं लगा होता है, तो प्लस कही होते हैं, ओके? इतना तो जानते हो, तो, अब तो 4 प्लस किया हमें, अब क्या करना है हमको? 2, ओके? अब इसमें 2 प्लस करना है, तो अब लगेगा, इसमें small friend, जैसे, small friend होता है, कि बंड का, बंड में मैं ऐसा क्या जोडूं? कि 5 हो जाए, तो मैं बं में क्या जोडूंगा, इसमें 4 जोड दिया, तो 2 का कितना होगा, small friend, तो 3 होगा, और 3 का कितना होगा, 2 होगा, 4 का, 1 होगा, 5 का कितना होगा, 5 का कितना होगा, 1 होगा, नहीं, तो यह कैसे चलता है, small friend कितना होता है, यहां तक होता है, ओके, इस big friend कहां तक, start हो जाएगा, हमारा, बताओ, 5 से start, जैसे, big friend यह हो गया, small friend, small friend, ठीक है, अब big friend की बात कर लेते हैं, big friend, जैसे, 1 का क्या है, 1 में ऐसा क्या जोड़ें, 10 हो जाए, तो 1 का 9 हो जाएगा, 2 का 8, और 3 का 7, 4 का 6, और 5 का 5, 6 का 4, 7 का 3, 8 का 2, 9 का 1, यह हो गया, पहले यूज देख लेते हैं, इसका, इस question को करते हैं, अब, 4 किया हो गया है, अब प्लस 2 करना है, प्लस 2 का, हमने बताये था, आपको, small friend क्या है, 2 का, 2 का 3 है, प्लस 2 का कितना होगा, 3 होगा, माइनस 3 होगा, जब वो कोई भी question हो, जब कोई भी चीज, प्लस में होती है, तो उसका opposite जो है, वो माइनस होदा है, जैसे ये बन है, प्लस, तो ये माइनस होगा, ये जैसे सबूदरश के, कि हांसे गट रहा होता, तो मेंस होता, तो मेंस होता, यहाँ, माइनस होता, तो ये क्या होता, प्लस होता, मतलब, opposite, कोई भी चीज अपोजिट होती है, ठेक है, तो अब क्या करेंगे हम इसमें प्लस 2 प्लस 2 का कितना है माइनस 3 तो माइनस 3 प्लस 5 क्योंकि small friend कितने का होता है 5 का होता है और big friend कितने का होता है 10 का होता है उसमें 10 एड़ करते है big friend में small friend में कितना एड़ करते है बताओ, इसमोर फ्रेंड में कतना एक्ट करते हैं अब आप 5, तो बिग फ्रेंड में एक्ट करेंगे कितना, 10, ओके, यह दो चीजे हैं इंपोर्टेंट, तो अभी यह समझना है, ओके, तो यह हुआ, तो बन प्लस करेंगे, तो अगें बन, तो इस काहन सा कतना है, बताओ, 7, ओके, तो दिस इस से, अब एक्ट कर लेते हैं, जैसे 5 है, और 2 है, और बन है, और यह बन है, ठीक है, अब क्या करेंगे हम, पहले तो क्या करेंगे हम, 5, that is 5, फिर 2 है, 2, फिर बन, फिर बन, फिर बन, इसमें तो यूज नहीं है, अंसर कितना, 9, नहीं आता तो इसमें नहीं लगेगा, आएगा, तो देखना पड़ेगा आपको, केस में लग रहा है या नहीं, पहले एसमल फ्रेंड देखो, एसमोल फ्रेंड हमारा, एक ही वीज में लग जाता है, ठीक है, वीज मतलब, sorry rods एक ही rods में हमारा small friend लगेगा और big friend लगता है otherwise जो जितनी भी rods हैं उनमें जैसे 10th rope लगेगा 100 पर 1000 पर 100 पर सब में लगेगा otherwise इसका दोन का huge है small friend then again big friend ओके तो यहां तक समझ में आया तो clear अब आगे चलते हैं देखो small friend हुआ big friend में क्या होता है कोई भी चीज हमने कोई भी चीज मैंने यहां लिखी question लिख दिया यह हो गया मैंने question लिख दिया अब मैं पहली क्या करूंगा 8 plus किया 8 plus हो या फिर 5 plus करना है 5 plus करना है तो 8 plus वाले हैं ओके तो 8 plus तो डारेक्ट हो गया उसमें अब 8 5 plus करना है मैंने बताया था कि बिख फ्रेंड क्या है 5 का 5 का 5 यह plus होगा तो यह minus होगा ओके अब 8 होगा तो बिख फ्रेंड लगेगा क्योंकि इसमें स्मॉल फ्रेंड ही नहीं बिख फ्रेंड लगेगा 5 हमको एड करना है तो 5 का क्या है 5 तो 5 का 5 minus plus 10 करेंगे यह 10 होगा क्योंकि बिख फ्रेंड हमेशा दूसरी ही beats में जाता है मतलब big friend मतलब की roads है once roads again वाली second room है मतलब उसमें क्या है हमारा big friend यूज होता है तो यहां तक हुआ तो 3 plus करेंगे इसमें 3 यहां हो सकता है क्योंकि small friend लग सकता है अब 3 plus करेंगे 3 का small friend क्या है 2 3 का कितना है 2 इसको plus 2 करेंगे तो minus plus 3 करेंगे तो minus 2 होगा तो minus plus 3 minus 2 then again कितना अंसर है 60 तो कितना 16 अब यह तो हो गया suppression sorry addition खतम basic basic advance नहीं तो यह क्या हुआ addition तो suppression हम करेंगे तो जैसे कोई भी question मैं लिख देता हूँ इसमें या उसमें ठीक यह question अब इसमें क्या है simple है जो simple वाले question होंगे तो easily हो जाएंगे अब उसमें जो carry वाले होते हैं उसमें big friend का use होगा normally अब इसमें मैं लिख देता हूँ 842 842 842 पर अगें क्या है minus लग रहा है तो घटा ना है अब अगें क्या है 711 मैं मैंस कर देता हूँ 711 तो बचा क्या 132 ओके देटेशा अंसर पैस simple big friend का होता मतलब carry वाला तुमारी भासा में जशे की school हों में टेडिसन मैतर काया जाता है उसमें क्या होगा तेरा क्या है उसमें टेडिसन मैतर में क्या है carry होती है मतलब खांसल लेना पड़ता है तो उसमें ऐसे होते तो ये हो गया क्या सप्रेक्शन सप्रेक्शन के बाद में क्या है मल्टिपिकेशन मल्टिपिकेशन कोई भी डिजेड है ये ये वाली मल्टिप्लाई करेंगे तो हम हमारा जो है बेदिक मैत और अबैकस ये जो कैलकुलेशन होती है ये किस से चलती है लेप्ट से इधर से स्टार्ट होती है अब इसमें डिसाइड करना है पहले कि 1,2,3,4 4 जो वो है क्या रोड्स 4 रोड्स पर हमारा जो है आंसर आएगा ये पहले कैसे डिसाइड होगा डिसाइड ऐसे होगा कि कोई भी जब हम मल्टिप्लाई करते हैं उसका मल्टिप्लाई करने के बाद में 1 डिजिट में हमारा आंसर आ रहा है कोईशन डिजिट में मतलब मल्टिप्लाई करके जैसे हैं 8,5 is of 40 तो ये 8 कितने डिजिट में आएगा ये आएगा पूरा 4 डिजिट में जैसे सब ओदेड कि यहां 1 होता तो 3 डिजिट में आता समझ में आ गया ओखे तो यहां सब ओदेड कि 5 ही होता और यहां बन होता तो कितने में आता मैं कहता हूं कि ये कितने में आता 3 में आता क्योंकि इसका मल्टिप्लाई 5 एकन 5 5 जब 5 5 बन जा 5 तो 5 आ रहा है तो इसलिए ये डिसाइट कैसे करेंगे क्विश्चन को देखके अभी तो स्टार्टिंग है जब हो जाएगा मतलब कि जब क्विश्चन करने लगोगे तो ये सूचने के जरुद नहीं पढ़ेगे ओटोमेटिक की स्पीड में तो ना करोगे कि लोकेट की तरह भागोगे फाइम जब हम लगोगे बच्छे दोखोगे तूम कि जब centers करते हैं तेज करते हैं कि आप नॉंट ब्लीब कैसे कर लिया कैसे हो जाते हैं कि हम बड़ी ऐसे नहीं हो सकता ऐसे हो सकता है तो क्या करना है देखना है और यह हो जाएगा अब कुश्चन है हमारा अभी लिखाता हमने क्या लिखाता 5, 7, 5 multiply 5 अब कितने में डिजित में आएगा 4 डिजित में यहां से start करेंगे 5 हर्जे कितने होते हैं 25 तो 5, 5 जा 25 25 25 अंगली हमको यहीं रखने हैं फिर उसके बाद में क्या है 7, 5 जा कितना 35 35 25 अब कितना है 5, 5 जा कितना है 25 25 तो इट इज कितना अंसर है हमारा 2, 8, 7, 5 हो गया 30 जांसर ऐसे ही कोशन करना है थैंक